हेलो एवरीवन, आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ बहुत ही आसानी और उतना ही ज़बरदस्त स्वाद लिए हुए, बिल्कुल बेहतरीन नायाब स्वाद लिए हुए राजमे की रेसिपी। राजमा का नाम सुनते ही आप बिल्कुल भी वापस ना जाएं, क्योंकि इसे हम बनाएंगे वन पॉट रेसिपी। जितनी आसानी के साथ ये बनेगी, बिना खास तैयारी और ना घंटों की मेहनत, यकीन कर लें उतनी ही बनेगी ये लाजवाब। तो कहीं भी ना जाएं और पूरी रेसिपी को देखें। एक बार आप इस तरीके से राजमा को देख लेंगे, जितना ही होगा ये इजी बनाने में, उतना ही अगर किसी का ये थोड़ा भी कम है मनपसंद, उसकी फेवरेट रेसिपी ये बन जाएगी। तो बनाने से पहले आपसे एक प्यारी सी छोटी सी है गुजारिश, बहुत ज़्यादा डिमांड नहीं है, बस एक छोटी सी है डिमांड। वीडियो को लाइक कर दें और अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है, सब्सक्राइब कर दें, साथ दें, सहयोग दें, प्यार दें, मोटिवेशन को बनाए रखें। तो चलिए अपनी इस रेसिपी की तरफ हम बढ़ते हैं और बनाकर तैयार करते हैं बहुत ही टेस्टी राजमे की ये स्पेशल रेसिपी। राजमा को बनाने के लिए हमें चाहिए राजमा। राजमा दो तीन तरीके की आती है। एक होती है बिल्कुल छोटे-छोटे साइज़ की, जो मैंने ली हुई है, और एक इससे बड़ी आती है। और भी आती हैं, दो तीन तरह के आते हैं राजमा मार्केट में। तो आपको जो भी राजमा पसंद है उस राजमा को ले लें। भिंगोने से पहले इसका ध्यान रखें कि तीन से चार बार उसे अच्छे से पहले वॉश कर लें, धो लें और साफ पानी में भिगो कर रख दें, क्योंकि ये पानी जो है बहुत ही फ़ायदे वाला होता है। इस पानी को हम बिल्कुल भी फेंकेंगे नहीं और उतनी ही पानी में इसे भिगो कर रखें जितने पानी का हम इस्तेमाल कर लें। बहुत ज़्यादा पानी में भिगो कर ना रखें। थोड़ी सी हरी मिर्च, लहसुन की कलियां अगर खाते हैं और अदरक का टुकड़ा जार में डालकर इसमें बिल्कुल ज़रा सा पानी को डालें और इसका एक मोटा सा दरदरा पेस्ट बना के हम रख लेंगे। अब कुकर में डालिए आप ऑयल, जो भी ऑयल आप खाते हैं। जब वो गर्म हो जाए, इसमें जीरे का, सूखी मिर्च का, तेज पत्ते का, एक बड़ी इलायची जो फ़िलहाल मेरे पास ख़त्म है, और दालचीनी का टुकड़ा, बस इसी का तड़का लगाएं। और दो मीडियम साइज़ के प्याज हैं जिसे हम बिल्कुल फाइन चॉप कर लेंगे। अब दो से तीन मिनट प्याज को हम भुनेंगे। जब ये सुनहरी हो जाएगी, बिल्कुल ज़्यादा डार्क सुनहरी हमें नहीं करनी है, प्याज का कच्चापन हट जाएगा। दो से तीन मिनट हुए, यहाँ पर मिर्च, लहसुन और अदरक, इसका हमने दरदरा पेस्ट बनाया हुआ है। बिल्कुल आप स्मूथ सा पेस्ट ना बनाएं, दरदरी पेस्ट बना कर रखें। इसे भी डाल दिया और ज़रा सा मैं डाल रही हूँ पानी, क्योंकि तेल का मैंने कम इस्तेमाल किया हुआ है और ये बर्तन में चिपक रही है। तो ज़रा ज़रा सा पानी को आप डालकर इसे अच्छे से भुनें, जिससे अदरक का, लहसुन का कच्चापन बिल्कुल भी ना रहे। अब एक चम्मच भरकर हल्दी पाउडर, दो चम्मच धनिया पाउडर और साथ में एक चम्मच है काश्मीरी मिर्च, देगी मिर्च। इसे भी हम भुनेंगे और फ्लेम को मीडियम ही रखा हुआ है। प्याज को एक दो मिनट भुना, जो हमने पेस्ट बना के रखा था उसे डाला, एक मिनट उसे भुना है और साथ में इसे डाला हल्दी, धनिया और मिर्च को। यहाँ भी अगर आपको पानी की ज़रूरत महसूस हो कि अगर आपका ये बिल्कुल ही ड्राई हो गया है, जो मसाले आपने डाले हैं, तो आप ज़रा ज़रा सा पानी का इस्तेमाल कर लें। साथ ही एक चम्मच kitchen किंग मसाला, kitchen किंग मसाला या जो भी सब्जी मसाला आप यूज करते हैं, सिर्फ एक चम्मच, बहुत ज़्यादा नहीं डालना है। और इन मसालों को भूनते समय ध्यान रखें कि इसमें गीलापन हो, पानी हो। सूखा सूखा मसाला अगर आप भूनेंगे तो वो जल जाएगी और मसाले का जो फ्लेवर है वो भी अच्छे से नहीं आएगा। अब यहाँ पे चार से पाँच टमाटर, देसी टमाटर मिले तो देसी टमाटर को डालें खट्टे वाले, उससे इस सब्जी में बहुत ही अच्छा स्वाद आता है। टमाटर को जो हम डालेंगे उसे काट कर आप बिल्कुल भी ना डालें, या तो आप उसका पेस्ट बना लें या फिर चॉपर में डालकर, जो चॉपर आते हैं उसे अच्छे से चॉप कर लें, लेकिन टमाटर को डालें ऐसे ही। और अब टमाटर अच्छे से भुन जाए और पक जाए, इसके लिए यहाँ पर डाल दीजिए नमक। स्वाद के अनुसार नमक को डाल दे, जो भी कम ज़्यादा होगा उसे हम बाद में और ऐड कर लेंगे, मिला लेंगे। अब टमाटर को डालने के बाद तीन से चार मिनट इसे अच्छे से भुनें। जब आपको लग जाए मसाले हमारे अच्छे से भुन गए, बर्तन पे कहीं भी ये चिपक नहीं रहा है, लेकिन इस बात का ध्यान रखना है कि मसाले भूनते समय कोई जल्दबाजी ना करें, इसे अच्छे से भुनें। फ्लेम को मीडियम टू हाई रखें और लगातार इसे चलाते रहें, मसाले में कच्चापन ना रहे। वैसे राजमे की पता है एक खासियत क्या है, राजमा हो इसे आप सेम डे खाएं या फिर अगले दिन, ये उतनी ही ज़्यादा स्वादिष्ट और टेस्टी लगती है। मसाले हमारे भुन गए और यहाँ पर राजमा को, इसके पानी को नहीं, राजमा को ऐसे छान छान कर हम डालेंगे। ऐसा आप करके देखें, बना के देखें। राजमा कई बार आप बनाते होंगे जो अलग से बॉयल करके, राजमा हमें हल्का फीका फीका सा लगता है। इस तरीके से जब आप राजमा को डाल के और अब यहाँ से तीन से चार मिनट आप इसे अच्छे से भुनें, मिक्स करें। कच्चा राजमा ही हमने इसमें डाला हुआ है, राजमा को अलग से बॉयल हमने नहीं किया हुआ है। पानी को ना डाल के राजमा को डालें और तीन से चार या मैक्सिमम पाँच मिनट तक मीडियम फ्लेम पे आप इसे अच्छे से मिक्स करें। इसमें राजमा में जो है वो अच्छे से लेयर आ जाती है और अंदर तक राजमा में स्वाद आता है। थोड़ी देर में तीन से चार मिनट में आप देखेंगे कि अब बर्तन में ये चिपकने लगा। ये इंडिकेशन है यहाँ पर पानी को डालने का। जो ही ये बर्तन में चिपकना शुरू हो जाए, आप यहाँ पर सबसे पहले डालें राजमा का बचा हुआ पानी। इसे आप बिल्कुल भी ना फेंकें, पौष्टिकता रहती है इस पानी में। और उसके बाद नॉर्मल पानी उसे आप डालें और इस बात का ध्यान रखें कि जहाँ तक हो सके जितनी आपको ग्रेवी रखनी है वो पानी आप इसी स्टेज पर डाल दें। लास्ट में सब्जी बनने के बाद आपको पानी ना मिलाना पड़े और थोड़ा सा पानी आप एक्स्ट्रा ही डालें। क्यों, इसके लिए हम देखते हैं आगे। अब इन सबको अच्छे से मिक्स करके इसे ढक के फुल फ्लेम पे एक सीटी और उसके बाद आप अपने आइडिया से कितनी देर में आपकी राजमा गल जाती है, फ्लेम को धीमी कर दें और कुछ देर तक पकने दें। आप चाहें तो कुछ देर के बाद खोलकर चेक कर लें, राजमा अगर नहीं पकी तो दोबारा से इसे पका लें। और जब राजमा आपका अच्छे से पक गया, गल गई, फिर इसे हम फ्लेम को, गैस को ऑन करके, फ्लेम को नहीं गैस को ऑन करके तीन से चार मिनट फिर से इसे हम मीडियम फ्लेम पे पकाएंगे। ये काम आप ज़रूर ही करें जिससे आपकी राजमा लबाबदार बनकर तैयार होती है। लबाबदार में एक अच्छा सा जो आता है स्वाद, जो हम कहते हैं, नाम देते हैं, वही वाली सब्जी ये बनके होगी तैयार। तो सब्जी के पूरे पक जाने के बाद गैस को ऑन करें और इसे पकाएं कुछ देर तक। इसीलिए मैंने बोला था ज़रूरत से और थोड़ा सा एक्स्ट्रा पानी डालने के लिए। और उसके बाद इसमें डालें एक चम्मच घी। घी को ज़रूर ही डालें और आपकी सब्जी बनके है तैयार। वैसे राजमे का परफेक्ट जो होता है कॉम्बिनेशन वो होता है चावल के साथ, लेकिन ज़रूरी नहीं है आप इसे पराठा, पूरी, चपाती किसी के साथ खाएं। ऊपर से डालें हरा धनिया। फिर मिलते हैं अगली बार।